नमस्कार, एक बार फिर आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। आज हम लोग बात करने वाले हैं गायकी के भगवान कहे जाने वाले सुप्रसिद्ध गायक मोहम्मद रफ़ी साहब और बॉलीवुड के दिग्गज अभिनेता दिलीप कुमार साहब का। और दोस्तों, आज है दिलीप कुमार साहब का जन्मदिन और आज वे अंठानवे साल के हो गए हैं। तो आज हम लोग दिलीप कुमार साहब के जन्मदिन स्पेशल में आज हम लोग जानेंगे कि मोहम्मद रफ़ी साहब ने दिलीप कुमार साहब के लिए पहली बार और आखिरी बार कौन-कौन से फिल्मों में अपनी आवाज़ दी है। यूँ तो दोस्तों मोहम्मद रफ़ी साहब ने दिलीप कुमार साहब के लिए टोटल पचहत्तर सॉन्ग गाए हैं जो बहुत ही ज़्यादा मायने रखते हैं, लेकिन आज हम लोग पहली और आखिरी फिल्म के बारे में बात करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। वैसे देखा जाए तो मोहम्मद रफ़ी साहब ने दिलीप कुमार साहब के लिए पहली बार सन उन्नीस सौ सतासी में आई फिल्म jugnu और गीत के बोल हैं यहाँ बदला वफा का बेवफाई के सिवा क्या है, मोहब्बत करके भी देखा मोहब्बत में भी धोखा है। और इस गीत को बहुत अपनी खूबसूरत आवाज़ में मोहम्मद रफ़ी साहब और नूर जहां जी ने अपनी आवाज़ दी और इस फिल्म का संगीत फिरोज़ निज़ामी साहब ने दिया और लिरिक्स असगर सहादी साहब ने दिया था। और दोस्तों आप लोगों ने jugnu फिल्म का ये गीत जो है वो सुने ही होंगे।
हाँ, बदला वफा का बेवफाई।
इसी फिल्म में ही मोहम्मद रफ़ी साहब ने दिलीप कुमार साहब के लिए पहली बार अपनी आवाज़ दिया था। और इस फिल्म के बाद मोहम्मद रफ़ी साहब ने और ऐसे बहुत सारी फिल्में हैं जिनमें दिलीप कुमार साहब के लिए अपनी आवाज़ दिए हैं। और बात करें आखिरी फिल्म की तो दोस्तों आप लोगों को उन्नीस सौ इक्यासी की फिल्म kranti तो याद ही होगा। और इस फिल्म में गीत थी जो काफ़ी ज़्यादा लोकप्रिय हुई थी। गीत के बोल हैं चना जोर गरम। और इस गीत को बहुत ही अपनी खूबसूरत आवाज़ में मोहम्मद रफ़ी साहब, किशोर दा, नितिन मुकेश और लता मंगेशकर जी की जोड़ी ने अपनी आवाज़ दी। और इस फिल्म का संगीत लक्ष्मीकांत प्यारेलाल जी ने दिया था और लिरिक्स संतोष आनंद साहब ने दिया। और दोस्तों ये आखिरी गीत भी काफ़ी ज़्यादा लोकप्रिय हुई थी और मेरे ख्याल से आप लोगों ने ये गीत सुने ही होंगे।
मेरा चना है अपनी मर्जी का, मर्जी का।
और बात करें मोहम्मद रफ़ी साहब और दिलीप कुमार साहब के फिल्मों के गीतों की तो दोस्तों इनकी जोड़ी ने टोटल पचहत्तर सॉन्गों में एक साथ काम किए हैं जिन्हें हम चाह कर भी नहीं भूल पाएंगे। तो आइए इनकी जोड़ी के कुछ हिट फिल्मों के गीतों के बारे में बात करते हैं। आप लोगों को उन्नीस सौ अड़तालीस की फिल्म shaheed तो याद ही होगा और गीत के बोल हैं वतन की राह में वतन के नौजवान शहीद हो। ये गीत भी काफ़ी ज़्यादा लोकप्रिय हुई थी और ये गीत मोहम्मद रफ़ी साहब और दिलीप कुमार साहब की जोड़ी की पहली देशभक्ति गीत है।
की राह में वतन के नौजवान शहीद हो।
और इस फिल्म के बाद सन 1948 में आई फिल्म nadiya ke paar और गीत के बोल हैं मोरे राजा हो ले चल नदिया के पार। इस गीत को भी मोहम्मद रफी साहब ने दिलीप कुमार साहब के लिए अपनी आवाज़ दिया था। और इन फिल्मों के साथ ही दोस्तों इनकी जोड़ी जैसे फिल्मों की लाइन ही लगा दी। इस फिल्म के बाद babul, दीदार, हलचल और शिकस्त जैसे फिल्मों में भी मोहम्मद रफी साहब ने दिलीप कुमार साहब के लिए अपनी आवाज़ दिया। और इस फिल्म के बाद अमर, इंसानियत, उड़न खटोला, naya daur। और इस फिल्म में मोहम्मद रफी साहब ने दिलीप कुमार साहब के लिए कई गीत गाए थे और इनमें का जो गीत है वो बेहद ही ज़्यादा लोकप्रिय हुए थे। आप लोगों को आना है तो आ राह में कोई फेर नहीं है याद ही होगा, ये गीत भी काफ़ी ज़्यादा लोकप्रिय हुई थी। और इस गीत के साथ ही उड़े जब जब जुल्फे तेरी, ये देश है वीर जवानों का जैसे गीत बेहद ही ज़्यादा लोकप्रिय हुई थी और आज भी बहुत ही ज़्यादा सुना जाता है।
आना है तो आ राह में कुछ फेर नहीं है।
और इस फिल्म का संगीत ओ पी नैयर साहब ने दिया था और लिरिक्स दोस्तों साहिर लुधियानवी साहब ने दिया था। और इसके साथ ही दोस्तों इस फिल्म में मोहम्मद रफी साहब ने दिलीप कुमार साहब के लिए कई गीत गाए थे। और naya daur के बाद भी इनकी जोड़ी ने और ऐसे बहुत सारी फिल्में हैं जिनमें काम किए हैं। आप लोगों को kohinoor फिल्म तो याद ही होगा, इस फिल्म में भी मोहम्मद रफी साहब ने दिलीप कुमार साहब के लिए अपनी आवाज़ दिया था। और इस फिल्म के साथ ही ganga jamuna, दिल दिया दर्द लिया, आदमी जैसे फिल्मों में भी मोहम्मद रफी साहब ने दिलीप कुमार साहब के लिए अपनी आवाज़ दिया था। और इस फिल्म में एक गीत मोहम्मद रफी साहब ने दिलीप कुमार साहब के लिए गाया था जो बेहद ही ज़्यादा लोकप्रिय हुई थी। गीत के बोल हैं आज पुरानी राहों से कोई मुझे आवाज़ न दे। वैसे तो इस फिल्म में मोहम्मद रफी साहब ने दिलीप कुमार साहब के लिए कई गीत गाए, लेकिन दोस्तों इस सैड गीत को दर्शकों ने काफ़ी पसंद किया और आज भी पसंद कर रहे हैं। और इस फिल्म के साथ ही संघर्ष और 1970 की फिल्म gopi और गीत के बोल हैं सुख के सब साथी दुख में न कोई। और इस फिल्म के साथ ही सगीना जैसे कई फिल्में हैं जिनमें मोहम्मद रफी साहब ने दिलीप कुमार साहब के लिए अपनी आवाज़ दिए थे। और टोटल 75 सॉन्ग मोहम्मद रफी साहब ने दिलीप कुमार साहब के लिए अपनी आवाज़ दिए थे। और 1981 की फिल्म kranti में मोहम्मद रफी साहब ने दिलीप कुमार साहब के लिए आखिरी बार अपनी आवाज़ दिए थे, जिन्हें हम चाह कर भी नहीं भूल पाएंगे। और आज है बॉलीवुड के सुप्रसिद्ध अभिनेता दिलीप कुमार साहब का जन्मदिन और आज वे अंठानवे साल के हो गए हैं। तो हम लोगों की तरफ से दिलीप कुमार साहब को जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई। और आप जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हम लोगों की यही दुआ है। तो और इसी तरह के जानकारी के लिए अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ दोस्तों हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Thank you दोस्तों हमारे वीडियो वॉचिंग करने के लिए।